जम्मू कश्मीर मंदरों के शहर जम्मू की धर्टी पर देश के ये शस्वी मान्य प्रधान मंत्री शिरीमान नरिंदर भाई मोदी जी का हम सब स्वागत करते हैं जोरगार तालियों से स्वागत आदने परधान मंत्री जी का भारत माता की भारत माता की शिदन करती हूँ कि आदने परधान मंत्री जी को माता रानी की चुनरी व माता रानी जी की मूर्ती देकर आदने परधान मंत्री जी का स्वागत करें हमारे देश के ये शस्वी प्रधान मंत्री परामश्रते स्रीमान मोदी सहाब का मा वैशनों रानी जी के और मा बावे वाली की इस पवित्र धर्थी पर हम हिदे से स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं माननिये प्रधान मंत्री सहाब के इस पवित्र भूमी पर आगमन पर मैं आप सबसे निवेदन करता हूँ हाथ खड़े करके जैघोश करेंगे प्रधान मंत्री जी के स्वागत में बोलिए भारत मता की भारत मता की भारत मता की भारती ए जनता पटी भारतिये जनता पर्टी माननिये प्रधान मंत्री मोधी साहव माननिये प्रधान मंत्री मोधी साहव माननिये प्रधान मंत्री मोधी साहव बहुत बहुत धन्यवाद मंचसी विश्व के सबसे लोक प्रिये नेता हमारे देश के यशस्वी प्रधान मंत्री परमश्रत मोधी सहाब का हम मंदिरुं के इस शहर में डोगरू की इस भूमी में हारदिक स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं साथियो ये हमारा सोभा के है कि मानिय प्रधान मंत्री जी का स्ने आशिरिवाद चम्मु कश्मीर की जनता को हमेशा प्राप्त होता है मानिये प्रधान मंत्री जी के अथक प्रयासूं से पिछले दस वर्षों में जम्मू कश्मीर में अमन, शान्ती, खुशहाली और भाईचारा मजबूत हुआ है सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास, इस मिशन को, जो मानिय प्रधान मंतरी मोदी साहब की सरकार का मिशन है, इसको जम्मू कश्मीर पर, जमीनी सतह पर, यहाँ इस धरातल पर लागू, हम अपनी आँखों से होते हुए देख सकते हैं, ये सारे प्रयास मानिय प्रधान मंद्री मोधी साथ के हैं, मानिय प्रधान मंद्री जी, आपके द्वारा जम्मू कश्मीर के हर वर्ग के साथ, जो इनसाफ किया गया, जम्मू के डोगरे हों, बार्डर के उपर रहने वाले लोग हैं, पी ओ जे के के विस्थ वेस्ट पाकिस्तानी रफूजी, गुर्खा समाज, वालमीकी समाज, हमारे दलिट समाज के भाई बहन, हमारे जाट समुदाए के भाई बहन, गूजर, बकरवाल, पहाडी कपीला, कश्मीर के लोग, समाज के हर वर्ग का भला, पिछले दस सालों में हमारे देश के मानिये प् अपने हाथों से सब का भला किया, आज जम्मु कश्मीर में हजारों की तादाद में यहां, जो पंचाईतों के अंदर काम करने वाले पंच सरपंच हैं, जो जिनको अधिकार दिये गए, बीडी सी, डीडी सी, ये पंचाईती राज, ये मानिये प्रधान मंत्री मोधी आज पूरे जम्मु कश्मीर के अंदर समाज का हर वर्ग, अगर इनसाफ के साथ, खुले आसमान में, शांती पूरवग महोल में, आज अगर सांस ले रहा है, इसका सारा श्रे हमारे देश के ये श्रस्वी प्रधान मंत्री मोधी साहब को जाता है, हम जानते हैं, कि गाटी को, शाम तीन बजे के बाद गाड़ियां चलना बंद हो जाती थी, आज दिन रात, सडकों में चहल पहल, बजारों में रोनक, जम्मु हो, कश्मीर हो, बाडर हो, पहाड है, मैदान है, माताएं, बेहने, नोजवान, बुजर्ग हैं, हर व्यक्ति आज सुख की और ग प्रधान मंत्री आदर्निय मोदी साहब को जाता, मैं मानिय प्रधान मंत्री मोदी साहब का, हरिदे से, जम्मु कश्मीर की जंता की और से, धन्यवाद करता हूं, आभार व्यक्त करता हूं, साथियो, मैं अधिक समय ना लेता हुआ, स्वयाम मानिय प्रधान मंत्री मोदी स आप से निवेदन करता हूं कि आज के इस जन सलाव इस जन समंदर को आगर मानिये प्रधान मंत्री जी संभोधित करें भारत माता की भारत माता की जम्मुदे सारे बासिये की मेरी तरफा हाथ जोड़िये नवश्कार अवाज आ रही है डुग्यर के आप सभी शुर्वीर और देश भक्त परिवार जनों के बीच आकर मन प्रसन्न हो जाता है एक नई प्रेणा से भर जाता है इस धर्ती ने महराजा हरिशी बहर्चन महाजान और पंडित प्रेमना डोगरा जैसे महान महान लोग देश को दिये हैं इस धर्ती ने बेश की रक्षा के लिए खुद को नोचावर कर देने वाली अनेक संता ने दी हैं महान विरासत की इस धर्ती को नमन करता हूँ आज सहीद वीर सरदार बगसी की जन्मजेंती भी है देश के करोडों युवाओं की प्रेणा बगसीज को भी मैं सद्धा पुर्वक नमन करता हूँ भाई और बहनों जम्मू की ये सभा इस विदान सभा चुनाव की मेरी आखरी सभा है मुझे बीते हपतों में जम्मू कश्मीर के अलग-अलग हिस्सों में जाने का आउसर मिला है जहां भी गया वहां भाजपा को लेकर अभूत पुर्व उत्सात दिख रहा है जम्मू कश्मीर के लोग, कॉंग्रेस, एनसी और पीडीपी के तीन खांदानों से त्रस्त है लोग फिर वही निजाम नहीं चाहते, जिसमें बस्ता चार हो, नोक्रियों में बेदभाव हो जम्मू कश्मीर के लोग, आतंग, अलगाव, खुन खराबाव, अब नहीं चाहते हैं यहां के लोग, अमन शांती चाहते हैं यहां के लोग, अपने बच्चों का, बहतर बविश्य चाहते हैं और इसलिए, जम्मू कश्मीर के लोग, भाजपा सरकार चाहते हैं साथियों, पिछले दो चर्णों में, भारी मतदान ने, जम्मू कश्मीर की जनता का मूर्ग बता दिया है दोनों चर्णों में, भाजपा के पक्ष में, जवर्दस वोटिंग हुई है अब यहां, भाजपा की पूर्ण बहुमत की पहली सरकार सुनते हैं न, पूर्ण बहुमत की भाजपा की पहली सरकार बनना तै है और साथियों, मैं विशेत्रुप से जम्मू क्शेत्र के लोगों से आद कहना चाहूंगा की जम्मू क्शेत्र के लोगों के लिए, इतिहास में पहले कभी ऐसा मोकान नहीं आया है जो इस चुनाव में आया है आज, पहली बार, जम्मू क्शेत्र की लोगों की इच्छा वाली सरकार बनने जा रही है और ये तो मंदिरों की नगरी है इस मोके को छोड़ना नहीं है चूकना नहीं है भाजपा की जो सरकार यहां बनेगी वो आपकी हर पीडा को दूर करेगी जम्मू के साथ दसकों से जो भी बेजबा हुआ है उसको भाजपा सरकार ही दूर करेगी हाई यूर बेनों आठ अक्तुबर को मा के नवरात्र के दिन नतीजे आएंगे और हम सब तो माता वैष्णों देवी की साया में पले बड़े है और बारा अक्तुबर को विजिया दस्मी है इस बार की विजिया दस्मी हम सभी के लिए शुपशुरुवात वाली होगी जम्मु हो सामभा हो कठवा हो चारों तरफ एक ही नारा गुंजरहा है जम्मु की यही पुकार आ रही है बाजपा सरकार जम्मु की यही पुकार जम्मु की यही पुकार जम्मु की यही पुकार साथियों इस चुनाव में जम्मु कश्मीर एक नया अध्याए लिखने जा रहा है बीते दसकों में यहां सिर्फ कॉंग्रेस नेश्टल कॉंफरेंस और पीडीपी के नेता और उनके परिवार बद वो ही फले फुले आपके हिस्से तो सिर्फ और जिर्फ तबाही आई यह जो हमारी पीडियां बरबाद हुई है इसकी सबसे बड़ी जिम्मेदार कॉंग्रेस पार्टी है आजादी के बाद से ही कॉंग्रेस की गलत नीतियों ने आपको सिर्फ और सिर्फ तबाही दी है जम्मू का बहुत बड़ा हिस्सा बॉर्डर से सटा है आप वो दोर याद किजिए जब सीमा पार्ट से आए दिन गोले बरस्ते थे आए दिन मिडिया में ब्रेकिंग न्यूज चलती थी एक बार फिर सीज भायर का उलंगन उदर से गोलियां चलती थी और कॉंग्रेस वाले सफेज जंडा दिखाते थे लेकिन जब भाजपा की सरकार ने गोली का जवाब गोले से दिया तो उदर वालों के होश्टिक आने आगे साथ यूँ आपको याद होगा आज 28 सितंबर है साल 2016 में आज की रात 28 सितंबर की रात सर्जीकल स्ट्राइक होई थी भारत ने दुनिया को बता दिया था यह नया भारत है यह गर में गुश कर मारता है एक वो दिन था और एक आज का दिन है आतं के आकाओं को पता है अगर कुछ भी हिमाकत की तो मोदी पाताल में भी उन्हें खोज निकालेगा लेकिन साथियों आपको कॉंग्रेश का रवया कभी भी भूलना नहीं है कॉंग्रेश वो पार्टी है जिसने हमारी फोच से सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगे थे कॉंग्रेश वो पार्टी है जो आज भी सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर पाकिस्तान की भाषा बोलती है आप मुझे बताईए क्या कभी भी आप ऐसी कॉंग्रेश को माप कर सकते हैं क्या माप कर सकते हैं क्या साथ क्यों देश के लिए मर मिटने वालों का कॉंग्रेश कभी सम्मान नहीं कर सकते यही कॉंग्रेश है जिसने चार दसक तक हमारे फोजी परिवारों को वन रैंक वन पैंशन के लिए तरसाया कॉंग्रेश ने हमारे फोजीों से जूट बोला यह कहते थे कि बन रैंक बन पैंशन ओ और ओपी से खजाने पर बोज पड़ेगा लेकिन मोदी ने फोजी परिवारों के हीतों के आगे कभी भी खजाने को नहीं देखा है और इसलिए 2014 में सरकार बनने के बाद हमने OROP लागू किया अभी तक फोजी परिवारों को एक लाग विस हजार करोड पे से अधीक मिल चुका है हाल में हमने OROP को रिवाइज भी किया है जिससे फोजी परिवारों को और ज्यादा पैसा मिलना तै हुआ है साथियों आज की जो कॉंग्रेस है वो पूरी तरह अर्बन नक्सलियों के कबजे में है जब विदेशों से गुष्पेट यह यहां आते हैं तो नजाने क्या कारण है कॉंग्रेस को अच्छा लगता है उनमें उनको अपना वोट बेंक दिखता है लेकिन अपने ही लोगों की पीड़ा पर यह उनका भद्दे तरीके से मजाक उड़ाते हैं साथियों कॉंग्रेस नेश्डल कांफरंस और पीड़ीपी यह संभीधान के संभीधान के सबसे बड़े दुश्मन है इन्होंने बाबा सब आमेड करने जो संभीधान दिया उस संभीधान की स्पिरीट का गला गोटा है आप देखिए यहीं जम्मों में कई कई पीड़ियों से रह रहे अनेक परिवारों को गोट देने तक का हक नहीं था उन्हें इस हग से किस ने वंचित किया कॉंग्रेस, एन्सी और पीड़ीपी ने भी किया अब भाजपा ने बाबा साब आमबेड करके संभीधान के स्पिरीट का सम्मान करते हुए ये अथिकार अपने इन भाई बहनों को दिया है पस्चिम पाकिस्तान और पीयो के से आए हमारे बहन भाई हमारे गुर्खा साथी हमारे वालमी की परिवार देश के लिए इनका बहुत बड़ा योगदान है लेकिन अनेक पीडियों से इनको दूसरे दर्जे का नागरिक बनाकर मजबूरन जीने के लिए छोड़ दिया गया कॉंग्रेस और उसके साथियों के इस पाप को क्या कभी भी भुलाया जा सकता है साथियों भारत के सम्विधान ने लोकल बोडिस की व्यवस्ता बनाई है लेकिन सम्विधान के इन दुश्मनों ने जम्मू कश्बीर में पंचायत बीडीसी और डीडीसी के चुनाओं को भी रोक रखा था सम्विधान के तहट शेडूल ट्राइब के लिए सीटे आरच्छित होती है लेकिन कॉंग्रेस नेशनल कॉंफरेंस पीडीपी ने जम्मू कश्बीर के कमजोर तबकों को ये हक नहीं दिया भाजपा सरकार ने ही सम्विधान में दर्च ये हक दिये हैं आज देखिए जम्मू रिजन की छे सिटें एस्टी के लिए रिजर्व है इसे गुजर्वकरवाल पहड़ी समुदाए ऐसे हमारे अनेख समाजों को पोलिटिकल रिप्रेजेंटेशन मिलेगा जिन साथियों को ये हक मिले हैं वे अप्खूल कर भाजपा की सरकार बनाने के लिए पूरी तांकत से वोट दे रहे हैं भाजपा पर भरोसा का एफिक्स डिपोजीट हमारी बहुत बड़ी पूंजी है इस पूंजी की रक्षा में हम कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेंगे साथियों कांग्रेस नेशनल कांफरंस पीडीपी के कारण जिनको भी गाव लगे हैं उनका मत मजहब कोई भी हो भाजपा हर गाव पर मरहम लगाने में जूटी है भाजपा ने कश्मिरी पंडितों के पुनरवास के लिए टीकालाल टपलू स्कीम की गोशना की है विस्थापितों के पुनरवास के साथ साथ उन्हें जो आर्थिक सहायता मिलती है उसको बढ़ाने का भी वाइदा भाजपाने किया है साथियों आज जमु कश्मिरी में आ रहे बढ़लाव से कॉंग्रेस, एन्सी और पीडीपी वाले भढ़के हुए है इन्हें आपका विकास पसंद नहीं है ये लोग कह रहे हैं कि उनकी सरकार बनी तो फिर वो पुराना सिस्टिम लाएंगे ये फिर वो बेदभावाला निजाम लाएंगे और जिसका सबसे बड़ा शिकार हमारा ये पूरा जम्मू रिजन रहा है कॉंग्रेस, नेशनल कांफरंस, पीडीपी ने जम्मू के साथ हमेशा अन्याय किया है ये तुष्टी करण के लिए कुछ भी कर सकते हैं आप इनके भासोनों को सुनिए कैसे डोगरा विरासत पर ये हमला करते हैं महाराजा हरी सी को बदनाम करने के लिए ये कैसे कैसे लांचन लगाते हैं देश का सबसे ब्रस्ट परिवार कॉंग्रेस का परिवार डोगरा राज को ब्रस्ट बता रहा है मैं जरा आप से पूछना चाहता हूँ जम्मु खेत्रे के लोग मुझे बताईए क्या ये आरोब आपको सुकार यह है सुकार यह है साथियों भाजपा जम्मु के साथ हुए आइतिहां सी बेदभाव को दूर करने के लिए प्रतिबद्द है बीते दस सालों में जम्मु को IIT IIM और AIM जैसे बड़े संस्थान मिले कठवा और सांबाज लेके कंडी खेत्र में भी नई सडके बनवाई जा रही है चप्तर गला टनल बनने से कठवा और डोड़ा की कनेक्टिविटी और बैतर होगी कॉंग्रेस बॉर्डर के गाउं को आखरी गाउं मानती थी भाजपा ने इनको पहला गाउं बनाया है अब वाइब्रेंट विलेज प्रोग्रेम के तहट सीमा से सटे गाउं का विकास किया जा रहा है यहाँ जम्मू रिंग रोड पर भी तेजी से काम चल रहा है इससे यहाँ जाम की समच्चा तो कम होगी ही आसपास की तहसीलों के दर्जनों गामों को फाइदा होगा साथियों आज जम्मू की सडकों पर इलेक्टिक बसे चलने लगी है जम्मू रेलिवे स्टेशन को आधुनिक बनाया जा रहा है जम्मू एरपोर्ट का विस्तार किया जा रहा है भाजपास सरकार ने बहग के लिए से महा माया मंदिर तक रोपे को भी शुरू किया है जम्मू रीजन में परियकन को बढ़ावा देने के लिए अनेक स्थानों को विख्सित किया जा रहा है गराना वेट लैंड्स सुरिंसर जील और बियस एप चुंगी पोस्ट में हो रहा काम आपके सामने है यहां जब तभी रिवर्फरंड बनकर तयार हो जाएगा जब तभी के किनारे आरती होगी तो सब के लिए कितना मनोरम दश्च होगा साथियों इलाज हो मेडिकल की पैरा मेडिकल और नर्थिंग की पड़ाई हो इसको लेकर तो जम्मू में अभुद्पुर्व काम हुए है विजयपुर में एंफ बन चुका है यहां स्टेट कैंसर इंस्टिटूट भी शुरू हो चुका है हड्डियों से जुड़ी बिमारी के इलाज के लिए इतना बड़ा और आधुनिक अस्पतान यहां बड़ा है कठुआ में मेडिकल कॉलेज बनने से एक बहुत बड़े इलाके को सुविदा हुई है यहां बहुत सारे नर्सिंग कॉलेज भी बनाए गए है आने वाले समय में जम्मू के विकात के काम और तेज होने वाले हैं साथियो मैं यहां के व्यापारी कारोबारी समाज को हमारे नवजवानों से भी कहूंगा कि आने वाला समय आपके लिए भी आउसरों से भरा हुआ समय है हमारा प्रयास है कि जम्मू में जादा से जादा निवेश आए यहां नए कार खाने लगे ताकि नवजवानों को यहीं अपने अपने जीलों में ही रोजगार मिले इसके लिए भी जम्मू कश्मीर भाजबा ने अनेक बड़ी महत्वपूर्ण गोश्राएं की है हमने सरकारी भरतियों में भी पारदर्शी व्यवस्ता बनाई है पहले सिर्फ उनी को नोकरी मिलती थी जो कॉंग्रेस नेशनल कांफरेंस या पीड़ीपी के खास होते थे अब इस पुराने सिस्टिम को फिर से लौटने नहीं देना है पुराने सिस्टिम की बंदिशों को तोड़ कर अब जम्मु के स्मीर में हर नौजवान को उसका हक और सम्मान मिलेगा साथियों भाज़पा का प्रयास है कि माता और बहन और बेटियों का आर्थिक ससक्ति करण हूँ हमारा प्रयास यह है कि परिवार की कमाई में माता और बहन और बेटियों का योगदान बड़े कि इसलिए हम बहनों के सेल्फ हेल्फ गुफ को मदद दे रहे हैं हम जम्मु कस्पीर की बहनों को लगपती दीजी बना रहे हैं बहनों को खेती के लिए ड्रोन पाइलट बनाने की भी बड़ी योजना शुरू की है इसे जम्मु की अनेक बहनों को ट्रेनिंग भी मिलेगी और सरकार से ड्रोन भी मिलेगी जम्मु कश्पीर भाजपाने माता हो बहनों के खाते में भी हर महिने हजारों रुपिये जमा करने की गोशना की है साथियों इलाज का खर्च जीरो बिजली का बीज जीरो और अतिरिक बिजली से कमाई ये भाजपान का संकल्प है और इसलिए यहां हर परिवार को गोल्डन कार्ड की सुविदा मिली है मैंने सोचल मिडिया पर यहां के बुजूर्ग की बाते सुनी है वो बता रहे थे कि गोल्डन कार्ड से उनका तीन बार ऑप्रेशन हो चुका है और उनके बेटे का भी मुप्त इलाज हुआ है गोल्डन कार्ड से उनका जीवन भी बच रहा है जो महंगा इलाज करा ही नहीं पाते थे मुझे खुसी है कि अब जम्मू कश्मीर भाजपा ने मुप्त इलाज की रकम को बढ़ा कर साथ लाख रुपिय करने का वाइदा किया है साथियों आपका सेहत पर होने वाला खट तो बची रहा है हम आपका बिजली का बिल भी जीदो करना चाहते हैं मुप्त बिजली नहीं बिजली से कमाई पी हो ये व्यवस्ता हम कर रहे हैं ये सब कुछ पी एम सूर्यगर मुप्त बिजली योजना से होगा पहले आपको छट पर सोलर पैनल लगाने के लिए 80 हजार रुपिय तक की मदद सरकार देगी जिससे बिजली बनेगी बिजली का बिल जिरो हो जाएगा इतना ही नहीं जो अतिरिक बिजली बेचेंगे हर परिवार को आउसतन 25 से 30 हजार रुपिय बचने वाले हैं साथियों मैं जानता हूँ 60-65 सालों में इस पूरे छेत्र की ऐसी बरबादी की गई है ऐसी तबाही की गई है विकात तो छोड़ दीजिए जीवन के हर छेत्र में गड़े ही गड़े हैं खाई बन गई है लेकिन आपको यह बता दो जीवन के हर छेत्र के इन गड़ों को भरने के लिए मोदी पूरी इमानदारी से काम कर रहा है आपकी हर इच्छा हर जरुवत को पूरा कर ले के लिए मैं कोई कोड कसर नहीं छोड़ूंगा जम्मू कश्मीर को केंदर सासीत प्रदेश बनाने का फैसला अस्थाई है जम्मू कश्मीर को भाजपा ही है जो पुर्ण राज्य बनाएगी आप हमारे इन सभी साथ्यों को भारी मतों से जिता कर बेजिए कि सभी उमीद्वार आगे आजाएं ये सभी आपके प्रतिरीती बने ये सभी आपके सपनों को साकार करें इसके लिए आपके आसिरवात चाहिए आप इतनी बड़ी संख्या में हाँ आए हमें आसिरवात दिया इसके लिए आप सब का बहुत पोदाभार मेरे साथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल झाल